हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में तिरंगा सीरीज़ का अगला कॉमिक विशेषांक, Kahan Chhipa Hai Qatil का दूसरा और अंतिम भाग। रही बात साधु राम की, वो तो मरे गई, उसे तो हर हाल में मरना ही है। इधर साधु राम को बचाने वाले, मुझे तुम्हें धन्यवाद देना होगा क्योंकि तुमने ही मुझे उस फूलों के हार के बारे में बताया जिसकी तरफ वह भयानक सांप आकर्षित हो रहा था। इसमें धन्यवाद की कोई बात नहीं है दोस्त, मैं जो कर सकता था मैंने वह किया। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि साधुराम जैसे शख्स को मारने की कोशिश किसने की। खतरनाक और विचित्र सांप द्वारा किया गया ये हमला बताता है कि साधुराम जी को मारने की कोशिश करने वाला शख्स आखिरी हत्यारा है, और जहाँ तक मैं जानता हूँ आखिरी हत्यारा बिना मतलब या दुश्मनों के किसी की जान नहीं ले सकता। तो फिर उसने साधुराम जी पर हमला क्यों किया? इसका एक ही कारण समझ में आता है, आखिरी हत्यारा को किसी ने हायर किया, किसी ने साधु राम जी को ख़त्म करने के लिए आखिरी हत्यारा को सुपारी दी है। बिल्कुल सही कहा तुमने, मुझे भी यही लगता है, लेकिन मुझे नहीं लगता। सादा जीवन बिताने वाले, चटाई पर सोने वाले और पत्थर पर खाना खाने वाले भाई जी की किसी से कोई दुश्मनी नहीं। सारी दुनिया उनकी अपनी है, फिर भला उन्हें मारने की सुपारी कौन देगा? आप कौन? मैं आत्माराम। मैं भाई जी साधुराम का भाई भी हूँ और उनका सेक्रेटरी भी। आपको यहाँ देखा तो आपको भाई जी को बचाने का धन्यवाद देने चला आया। आपको किसी पर शक है? जी नहीं। वैसे अगर शक भी होता तो मैं आपको या पुलिस को कुछ नहीं बताता, क्योंकि भाई जी की तरह मैं भी शत्रु को क्षमा करने की पद्धति अपनाता हूँ। आप और साधुराम जी जो चाहे कह सकते हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि किसी ने आखिरी हत्यारा की मदद से साधुराम जी की जान लेने की कोशिश की है, और वह कौन है मैं उसे सामने ले ही आऊँगा, क्योंकि मेरे पास उस आदमी तक पहुँचने का एक ही क्लू है। वह शख्स जिसने साधुराम जी के गले में वो गुलाबों के फूल वाला हार पहनाया था। तुम उसे कैसे ढूंढोगे? फिलहाल तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं बताता हूँ, तुम्हें साधुराम जी के इर्द गिर्द किसी ऐसे आदमी को ढूंढना होगा जो अपने बालों में आंवले का तेल लगाता है और मुंह में हर समय जाफरानी पत्ती का पान दबाए रहता है। उसी आदमी ने साधुराम जी के गले में गुलाब के फूलों की माला डाली थी। ये बात तुम इतने विश्वास से कैसे कह सकते हो? जिस समय साधुराम जी का स्वागत करने के लिए उनके गले में फूल मालाएं डाली जा रही थी, उस समय मैं उनके पास ही खड़ा था। तब मैंने अपनी सूंघने वाली शक्ति की मदद से महसूस किया था कि जो आदमी एकमात्र गुलाब के फूलों की माला लेकर आया तो उसने बालों में आंवले का तेल लगा रखा था और मुंह से जाफरानी पत्ती के पान की गंध आ रही थी। वाह, तुम ग्रेट हो अजीत। ये सब बताकर तुमने मेरी बहुत बड़ी समस्या को हल कर दिया। अब मुझे साधुराम जी के आसपास ऐसे आदमी को ढूंढने में ज़्यादा देर नहीं लगने वाली और उस आदमी की तलाश मुझे अभी से ही कर देनी चाहिए। इसलिए फ़िलहाल चलता हूँ, तुम्हारी ज़रूरत हुई तो मैं तुमसे मिलने फिर आऊँगा। ज़रूरत तो तुम्हें मेरी पड़ेगी तिरंगा, लेकिन अब तुम्हें मुझसे मिलने यहाँ नहीं आना पड़ेगा। फिलहाल तो साधुराम को तिरंगा की मदद की बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि आखिरी हत्यारा अपना दूसरा पासा फेंक चुका था। क्या बात है रामू भैया?
जूस के दोनों गिलासों से जूस गिर रहा है। गिलासों को ढंग से पकड़ो। हाँ हाँ हाँ। रामू नामक उस व्यक्ति ने खुद को संभाला भी और जूस के गिलासों को भी ढंग से पकड़ा। लेकिन फिर भी गिलास से जूस का गिरना बंद नहीं हुआ। किसी को क्या मालूम कि मुझे इसी तरह जूस को गिराते हुए ले जाने के लिए पचास हज़ार रुपये मिले हैं। लेकिन ये बात समझ में नहीं आई कि रोज़ तो जूस सिर्फ़ भाई जी के लिए ही जाता है। आज आश्रम में ही रहने वाले बिहारी बाबू को जूस क्यों पिलाया जा रहा है? जूस हमारे लिए? कमाल है। जूस पहुंचाना साधुराम के आश्रम की आखिरी दिनचर्या थी। उसके बाद वहाँ रात का सन्नाटा अपने पाँव पसार देता है और वह सन्नाटा भोर की किरणों के साथ ही भंग होता है। लेकिन आज रात के सन्नाटे की किस्मत में भोर नहीं लिखी थी। वह तो आधी रात को ही भंग हो गया। आ! ये तो बिहारी बाबू की चीख है। इतनी रात का क्यों चीखे बे? बिहारी बाबू के चीखने का कारण सभी के रोंगटे खड़े कर देने वाला था। बिहारी बाबू के चेहरे पर लाखों चींटियाँ मौजूद हैं। और, और, और ये चींटियाँ साधारण चींटियाँ नहीं हैं, ये तो आदमखोर चींटियाँ हैं। देखो ये कैसे बिहारी बाबू का मांस खा रही हैं। बिहारी बाबू को बचाने के लिए कुछ करो। किसी को कुछ करने का मौका नहीं मिला, किसी के कुछ करने लायक रहा भी नहीं। अभी सभी सन्नी खड़े थे कि उनके कानों में एक और चीख बम के धमाके की तरह गूंजी। ये ये तो भाई जी की चीख है। यानी ऐसी मांसखोर चींटियाँ भाई जी के मांस को भी खा रही होंगी। अभी नहीं खा रही थी, आ, लेकिन खाने जा रही थी, आ, और खाई जाती अगर चींटियों और साधुराम के बीच में वह दीवार ना आई होती जिसे सारी दुनिया कहती है तिरंगा। ये आप पर आखिरी हत्यारे का दूसरा हमला है साधुराम जी, लेकिन आप चिंता मत कीजिएगा। जैसे उसका पहला हमला सफल नहीं हो पाया था, वैसे ये भी सफल नहीं हो पाएगा। लेकिन ये चींटियाँ सफल होने के लिए ही आई थीं। ओह, ये क्या हो रहा है? सभी चींटियाँ इकट्ठी होकर एक नया रूप ले रही हैं। चींटियों द्वारा लिया गया वह रूप बेहद खतरनाक था। उफ, ये सारी चींटियाँ ऐसा रूप ले लेंगी, ये तो मैंने सपने में भी नहीं सोचा। उफ, तुम ठीक तो हो तिरंगा? मेरी चिंता छोड़िए साधुराम जी, मुझे कुछ नहीं होगा, आप यहाँ से चले जाइए। अब मैं यहाँ अकेला हूँ, इसलिए अब मैं इससे अच्छी तरह बच सकता हूँ और इन्हें ख़त्म करने के बारे में सोच भी सकता हूँ। और इसे ख़त्म करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि पहले मैं इन चींटियों को एक दूसरे से अलग करूँ और फिर फाच इस छोटे मंदिर में मौजूद जलते दिए की मदद से मांसखोर चींटियों से भरी इस घास फूस की कुटिया का आग से भर दूँ। आग ने सभी मांसखोर चींटियों को भून कर रख दिया। इन मांसखोर चींटियों ने तुमने चींटियों से तो तुमने मुझे बचा लिया, लेकिन ये मेरे सहयोगी बिहारी बाबू को निकल गई। ओह, बिहारी बाबू नामक इस आदमी को तो चींटियों ने पूरी तरह कंकाल बना दिया। उफ, उन चींटियों का निशाना तो मैं था, बिहारी बाबू तो बिना मतलब ही मारे गए। एक मिनट, मुझे नहीं लगता कि ये बिना मतलब मारा गया, क्योंकि इसके बालों से आंवले के तेल और मुंह से ज़ाफ़रानी पत्ती तमाकू की गंध आ रही है। आंवले का तेल लगाना और ज़ाफ़रानी पत्ती का तमाकू खाना तो बिहारी बाबू का शौक था। उनसे बिहारी बाबू की मौत का क्या संबंध?
बहुत बड़ा संबंध है, क्योंकि यही वो आदमी है जिसने साधु राम जी के गले में वैसे गुलाबों के फूलों वाला हार पहुंचाया था, जिस पर दुर्मुख साहब आकर्षित हुआ था। क्या मतलब? मतलब ये कि आखिरी हत्यारे के हाथ से आपको जो मरवाना चाहता है, बिहारी बाबू नामक आपका ये सहयोगी उसके हाथ की कठपुतली बना हुआ था। और चूँकि मैं उसकी तलाश में था, इसलिए उस आदमी ने आखिरी हत्यारे की मदद से आपके साथ साथ इसे भी मारने की साजिश रच दी। किस्मत से मैं आपको बचाने पहुँच गया, लेकिन ये मारा गया। अब महत्वपूर्ण सवाल ये है कि ये चींटियाँ यहाँ आई कहाँ से? एक मिनट, शायद मुझे इसका जवाब मिल गया। इस जूस के गिलास के रूप में, क्योंकि ऐसा ही एक गिलास मैंने आपकी कुटिया में भी पड़ा देखा था। और देखिए, जूस की वे बूंदें जिसकी मदद से चलकर आखिरी हत्यारे द्वारा छोड़ी गई चींटियाँ आप तक पहुंची। ओह, जूस के इन गिलासों को तो रामू लाया था। इसका मतलब रामू भी उस हत्यारे से मिला हुआ है। मैं उसे अभी पकड़ता हूँ। मेरे ख्याल से अब हमारी पकड़ में नहीं आएगा आत्माराम जी। वह तो कभी का भगवान को प्यारा हो चुका होगा। सचमुच, उफ, ये तो बहुत ही भयानक ढंग से मारा गया है। इसे पारा पिलाया गया है, जो इसके शरीर से फूट फूट कर निकला है। यानी आखिरी हत्यारे की मदद से भाई जी की हत्या करने वाला व्यक्ति जो भी है बहुत चालाक है। आपने बिल्कुल सही कहा आत्माराम जी, इसलिए आपको साधुराम जी के मामले में पूरी तरह सतर्क रहना होगा। इसी बीच यहाँ तुम्हारी हर चालाकी, तुम्हारी, तुम्हारा हत्या करने का हर तरीका तिरंगा के सामने फेल हो गए। और अब तो तिरंगा और भी ज़्यादा सावधान हो जाएगा। उसके रहते अब तो साधुराम को मारने का काम और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया। सही कहा तुमने, इसलिए अब सबसे पहले तिरंगा को ही अपने रास्ते से हटाना होगा। मुझे नहीं लगता कि ये सब इतना आसान होगा। इससे पहले भी तुम सैकड़ों बार तिरंगा को मारने की कोशिश कर चुके हो, लेकिन कभी सफल नहीं हुए। अब तुम ऐसा कैसे कर सकोगे? अब मैंने एक ऐसी दुर्लभ विद्या सिद्ध कर ली है जिसका नाम है आलोक विद्या। तिरंगा को मारने के लिए क्या जाल बुना जा रहा था, तिरंगा को इसकी बिल्कुल खबर नहीं थी। वह तो हर बार की तरह ही अपराध को मिटाने के अपने फ़र्ज़ को निभाने में जुटा हुआ था। ताक! अपनी पूरी निष्ठा और लगन से उसके सामने पहुँच चुका था, सॉरी। और तिरंगा को अपनी इस निष्ठा और लगन को और भी ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत पड़ने वाली थी, क्योंकि उसके सामने पहुँच चुका था उसका सबसे बड़ा दुश्मन। बस बहुत हुआ तिरंगा, अब ये खेल बंद कर, क्योंकि अब तेरी ज़िंदगी का खेल हमेशा के लिए ख़त्म होने वाला है। कौन? क्रूर सिंह उर्फ आखिरी हत्यारा। सही पहचाना तूने मुझे तिरंगा, लेकिन उस यमराज को नहीं पहचाना जो मेरे रूप में तेरे प्राण लेने आया है। मुझे मार पाए तेरी ऐसी किस्मत कहाँ, मौत मुझे मार पाए उसमें इतनी हिम्मत कहाँ। क्या अपनी इसी विद्या के भरोसे तिरंगा की जान लेने आया था? नहीं तिरंगा, अपनी जिस विद्या के बल पर मैं तेरी जान लेने आया हूँ उसे देखेगा तो तेरे होश गुम हो जाएंगे। ओह, ये क्या हो रहा है? मैं गायब हो रहा हूँ। अब तुझे पता भी नहीं चलेगा कि मेरे रूप में मौत तुझ पर किस तरफ से झपट रही है और धाड़ कब झपट रही है। मुझे पता चल रहा है क्रूर सिंह, तू यहाँ है। उफ, मेरी आवाज़ से तू मेरी सही स्थिति का अंदाज़ा लगा रहा है। अब मैं ये गलती नहीं करूँगा, बिना बोले ही तेरी धुनाई करूँगा।
उफ, आखिरी हत्यारा कहीं से भी आकर मुझ पर वार कर रहा है। अब ना वह मुँह से आवाज़ कर रहा हो, ना पैरों से आहट। अगर ऐसे ही वो मुझ पर वार करता रहा तो जल्दी वह मेरी जान ले लेगा। इसलिए मुझे अपने बचाव के लिए उसकी स्थिति के बारे में पता करने के लिए कुछ करना होगा, लेकिन क्या? एक चीज़ है, इस रेड़ी पर रखी मूंगफलियाँ। ये मूंगफलियाँ अदृश्य आखिरी हत्यारे को सामने लाने में मेरी सहायता करेंगी, क्योंकि जैसे ही मेरी तरफ़ बढ़ने के लिए आखिरी हत्यारा अपने कदम आगे बढ़ाएगा, उसके कदमों के नीचे दब दब कर मूंगफलियाँ फूट कर आवाज़ करेंगी और जहाँ से वह आवाज़ गूंजेगी, वहीं मैं वार करूँगा। आ, मेरे पैरों के नीचे दबकर फूटती मूंगफलियों की वजह से तुझे मेरी स्थिति का आभास हो रहा है। था कोई बात नहीं, अब मैं तेरी तरफ़ कदम नहीं बढ़ाऊँगा, बल्कि दूर से ही तुझ पर हमला करूँगा। ओह, मेरा यह हमला भी तुझ पर कारगर सिद्ध नहीं हो रहा, क्योंकि अपनी तरफ़ बढ़ते इन हथियारों को तू देख पा रहा है। कोई बात नहीं, अदृश्य करने वाली इस भभूत के रूप में इसका भी इलाज है मेरे पास। भभूत गिरते अदृश्य हो गए उन हथियारों ने तिरंगा के कराने के लिए, तिरंगा को कराने के लिए मजबूर कर दिया। खाच <laughs> इस बार ये बड़ा त्रिशूल अदृश्य होकर तेरी तरफ़ आएगा तिरंगा, और मुझे उम्मीद है कि ये ज़रूर तेरे कलेजे को चीर कर निकल जाएगा। <laughs> आखिरी हत्यारे ने जैसे कहा था वैसा होना निश्चित था, क्योंकि जो घातक त्रिशूल तिरंगा को चीरने आ रहा था उसे तिरंगा देख ही नहीं सकता था, और जो चीज़ तिरंगा को दिख ही नहीं रही थी उसे रोकने के लिए तिरंगा कुछ नहीं कर सकता था। लेकिन फिर भी वह त्रिशूल रुका, तिरंगा के कलेजे से कुछ ही इंच दूर रुका, और वह अपने आप नहीं रुका था, उसे पकड़कर रोका था उस शख्स के दो हाथों ने जिसे तिरंगा आके फाड़े देख रहा था। तुमने अपने हाथों से पकड़कर त्रिशूल को रोका और मुझे बचाया, कौन हो तुम? और तुम्हें मेरी तरफ़ बढ़ता अदृश्य त्रिशूल कैसे दिखाई दिया? मुझे ब्लाइंड डेथ कहते हैं। कोई भी वस्तु अदृश्य हो या सदृश्य, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वह किसी भी रूप में मेरी आँखों से नहीं बच सकती। ओह, हत्यारे ने पाँच छह अदृश्य खंजर तुम्हारी तरफ़ उछाल फेंके हैं, बचो! उफ, मैं अभी भी हैरान हूँ, जो खंजर मुझे नहीं दिख रहे वो तुम्हें कैसे दिख रहे हैं? ठक ठक। ये सोचना छोड़ो, जल्दी से अपने शरीर की हरकत और अपनी सांसों को एकदम बंद करो, ताकि मुझे अदृश्य हत्यारे की सही स्थिति का आभास हो सके और मैं उसके वार का जवाब वार से दे सकूँ। अब वह इधर है, मैं क्या करूँ? ऐसे ही खड़ा रहूँ? नहीं, तुम भी मेरे साथ अगर इसकी ठुकाई करो। लेकिन मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? ये तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा। ऐसा? तो फिर जैसा जैसा मैं कहता रहूँ वैसा वैसा करूँ। वह मेरे वार से उछलकर तुम्हारी दाई तरफ़ आ रहा है। दो ठुमको, दो घुमा के, था था लो। अब वह तुम्हारे ठीक सामने दो फुट की दूरी पर है। बिल्कुल है। उसकी सांसों की आवाज़ ठीक तुम्हारे पीछे से आ रही है तिरंगा। वह ठीक तुम्हारे पीछे मौजूद है और तुम पर वार करने जा रहा है। दाईं तरफ़ झुकाई देकर उसके वार से बचो और अपनी किक की किक को तेज़ी से बाईं तरफ़ घुमाओ। वाह, ये तो सचमुच यही है। और अब हवा में आई रुकावट वह इसके शरीर की गंध बता रही है कि ये यहाँ है।
तू मुझे सूंघ कर महसूस करके और मेरी सांसों की आवाज़ सुनकर मुझे देख पा रहा है। अब तू ऐसा ना कर पाए, मैं इसका इंतज़ाम कर देता हूँ। अपने हाथ में मौजूद एक छोटी डिबिया को खोलकर जिसमें विशेष प्रजाति के वे छोटे छोटे भंवरे बंद हैं जो हवा के संपर्क में आते ही अपना सामान आकार धारण कर लेते हैं। ये भंवरे अब मुझे, अब तुझे मेरी स्थिति, उपस्थिति का पता नहीं लगाने दे, लगने देंगे, क्योंकि इनकी तेज़ आवाज़ों में मेरी सांसों और पदचापों की आवाज़ दब जाएगी। और ये जो द्रव छोड़ रहे हैं, उसकी बदबू से, बदबू में मेरे शरीर की गंध दबकर रह जाएगी। इसलिए अब मैं तुझ पर और तिरंगा पर जहाँ से चाहूँ वहाँ से वार कर सकता हूँ। ओह, उफ, वह सही कह रहा है तिरंगा। इन भंवरों की मदद से आखिरी हत्यारा मुझे धोखा देने में सफल हो गया है। अब उसे घेरने का हमें कोई दूसरा तरीका सोचना होगा। उफ, अब तुम दोनों के पास कुछ भी सोचने का समय नहीं है, क्योंकि तुम दोनों का आखिरी समय आ चुका है। उफ, ये हम पर आ क्या गिरा। एक ऐसा द्रव जिसकी वजह से वह मौत तुम तक पहुंचेगी, जो इस डिबिया से निकल रही है और इसमें, इसे मैं अदृश्य इसलिए नहीं कर रहा हूँ ताकि मरते मरते तुम दोनों को ये पता लगे कि तुम किसके हाथों शहीद हुए हो। ओ उफ, वह अनोखा जानवर ऐसा झपटा कि ना तो तिरंगा को संभलने का मौका मिला और ना ब्लाइंड डेथ को। ऐसे जकड़े गए दोनों की टस से मस भी नहीं हो पा रहे थे। उफ, इसने तो हमें बुरी तरह जकड़ लिया। इसकी जकड़ हड्डियाँ तोड़े दे रही हैं। हड्डियों को तोड़ने की कोशिश के साथ साथ ये हमारा खून भी चूसने की कोशिश कर रहा है। हमें इससे छूटना होगा। उफ, नहीं छूट पाओगे, क्योंकि जब तक ये तरफ़ हमारे शरीर पर मौजूद है, इससे हमें हमारा भगवान भी नहीं बचा सकता। अब तुम दोनों मरने जा रहे हो तिरंगा, और तुम्हारी इस मौत को मैं तुम्हारे सामने यानी सदृश होकर ही देखूँगा। और अब जब तुम्हारी आँखें हमेशा के लिए बंद होने जा रही हैं तो लगे हाथ तुम भी ये देख लो कि आखिरी हत्यारे को साधुराम को मारने की सुपारी देने वाला मैं कौन हूँ। आत्माराम? बिल्कुल सही पहचाना। मैं साधुराम का छोटा भाई आत्माराम ही हूँ, और मैं ही अपने बड़े भाई साधुराम को मारना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि साधुराम के मरते ही उनकी गद्दी पर लोग मुझे ही बिठाएँगे, और फिर मैं उनकी लोकप्रियता का लाभ उठाकर राजनीति की उन ऊंचाइयों पर पहुँच जाऊँगा जिसे मेरा बेवकूफ़ भाई सदा नकारता आया था। अपने इस सपने को पूरा करने के लिए मैंने आश्रम के कुछ अन्य आदमी को भी अपने साथ में लाया था, लेकिन वे सभी बेवकूफ़ निकले, इसलिए मुझे उन्हें मरवाना पड़ा। लेकिन अब ऐसा होने में ज़्यादा देर नहीं है, क्योंकि तुम दोनों के मरते ही आखिरी हत्यारे का शिकार मेरा भाई होगा। हा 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 हा। उफ, लगता है ये दोनों शैतान अपने मंसूबे में सफल हो जाएँगे। नहीं होंगे, मुझे एक रास्ता सूझा है। मैं बहुत धीरे धीरे बोलूँगा, तुम ध्यान से सुनो। हाँ हाँ, कर लो जितनी चाहे बातें कर लो, यमराज के पास जाकर तुम्हें बातें करने का मौका नहीं मिलने वाला। अरे ये क्या, ये मुझ पर क्या गिरा? ये वही द्रव है गुरु सिंह जिसे तूने हम पर, हम दोनों पर फेंका था। संयोग से ये द्रव हमारे शरीर की चमड़ी पर नहीं, कपड़ों पर ही था, इसलिए हमने अपने कपड़ों के उस हिस्से को फाड़कर उस पर मौजूद द्रव को तुझ पर ही फेंक दिया। अब तुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये द्रव जिसके शरीर पर होता है, तेरी ये मौत उसी पर झपटती है। नहीं नहीं, छपक छपक। गहरे पानी में होती हलचल शांत हुई तो ऊपर आया खून। आखिरी हत्यारे का किस्सा खत्म।
चल, अब तुझे भी पुलिस स्टेशन पहुंचाकर तेरी भी कहानी ख़त्म कर देता हूँ। था अरे, ब्लाइंड डेथ कहाँ गया? चला गया? काश रुकता तो मैं उससे पूछ सकता था कि जब अदृश्य आखिरी हत्यारे और उसके जिन हत्यारे को मैं नहीं देख पा रहा था तो वो उन्हें कैसे देख पा रहा था? उसके पास ऐसी कौन सी आँखें थीं? या शायद आँखें थी ही नहीं। खैर, फिर कभी मिलेगा तो उससे ज़रूर पूछूँगा। तिरंगा ने सोच तो लिया था, लेकिन क्या सचमुच तिरंगा के सवालों का जवाब देने के लिए ब्लाइंड डेथ फिर कभी आएगा? या फिर पहले की तरह उसकी कहानी एक बार फिर हो गई है समाप्त? तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं तिरंगा सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक अंधी दुनिया में। तब तक के लिए धन्यवाद।